हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आलू और सूजी का बहुत ही टेस्टी स्नैक्स, बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होता है और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। छोटी मोटी भूख के लिए बहुत ही बढ़िया स्नैक्स है और जल्दी से बन करके तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर लेनी है सूजी। तो एक कटोरी हम यहाँ पर नाप करके सूजी लेंगे। मेजरमेंट के लिए आप किसी भी कप या फिर कटोरी से मेजर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी ली है, आप मोटी वाली भी ले सकते हैं। अब हमें गैस पर एक पैन को चढ़ा देना है और हमें यहाँ पर नाप करके पानी डालना है। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है तो हमें दो कटोरी पानी डाल लेना है। तो जितनी हमने सूजी लेनी है उसका डबल हमें पानी कर देना है। पानी को हमें गर्म कर लेना है, हल्का सा गर्म हो जाएगा, उसके बाद हमें यहाँ पर डालना है एक चम्मच ऑयल। इससे जो है हमारा नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पर मैं मूंगफली का तेल डाल रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर देसी घी भी डाल सकते हैं या फिर अपनी पसंद का कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। सरसों का तेल हमें यहाँ पर नहीं डालना है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है नमक। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया है छोटी वाली। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अब सभी को अच्छे से हमें एक बार मिक्स कर देना है और जैसे ही एक उबाल आएगा पानी में तभी हमें यहाँ पर सूजी डाल देनी है। जैसे ही हम यहाँ पर सूजी डालेंगे, गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर बिल्कुल लो कर देनी है। लो फ्लेम पर हमें यहाँ पर इसको पकाना है। बस इस तरह से इसको हमें लगातार चलाते जाना है और देखिए धीरे धीरे जो है गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा और दो मिनट के बाद ही बिल्कुल ये गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर ऑफ़ कर देनी है और इसको ढक कर के रख देना है हमें चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल करके तैयार हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स धीरे धीरे जो है सूजी अच्छे से बाइंड हो रही है। तो बस हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम अभी ऑफ़ कर देनी है और सूजी को ढक कर के रख देना है पाँच से सात मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुकी है और सूजी जो है बिल्कुल अच्छे से फूल करके तैयार हो चुकी है और हल्की सी ठंडी भी हो गई है। तो बस इस तरह से हमें चम्मच की मदद से सूजी को बाहर निकाल लेना है और उसके बाद एक बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। अब हमें यहाँ पर लेने हैं उबले हुए आलू। तो आलू को मैंने पहले से उबाल करके रख लिया है। तो दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पर आलू लिए हैं। आलू को हमें यहाँ पर कद्दूकस कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर मैशर की मदद से इसको मैश भी कर सकते हैं। अब मैश किए हुए या फिर कद्दूकस किए हुए आलू को हमें यहाँ पर सूजी में ऐड कर देना है। और अब हमें यहाँ पर ऐड करने हैं मसाले। तो थोड़ी सी हमें यहाँ पर डाल देनी है बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। बारीक कटी हुई हम यहाँ पर ऐड करेंगे हरी मिर्ची। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की हरी मिर्ची ली है। मिर्ची आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, अमचूर पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर गरम मसाला भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं।
मसाला आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा मसाले भी डाल सकते हैं। बस सारे मसाले डालने के बाद इस तरह से हमें यहाँ पर इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेना है। पानी हमें यहाँ पर बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। डो लगाने के बाद अब हमें हाथों पर हल्का सा ऑयल लगा लेना है और इस तरह से हमें थोड़ा सा पोर्शन लेना है मिक्स का और इस तरह से हमें इसको रोल कर लेना है। अब हमें यहाँ पर लेना है चकला। चकले के ऊपर इस तरह से हमें इसको गोल गोल घुमा लेना है, एक रोल बना करके तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स, पतला सा हमें यहाँ पर रोल बना लेना है, ज़्यादा मोटा हमें यहाँ पर रोल नहीं बनाना है। आप चाहे तो यहाँ पर छोटे छोटे रोल भी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो बस इस तरह से हमें यहाँ पर इसको एक शेप दे देनी है सुंदर सी। उसके बाद हमें यहाँ पर लेना है कांटा। कांटे से हम यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन देंगे, जिससे हमारे स्नैक्स देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर सिंपल भी बना सकते हैं बिना डिज़ाइन के, लेकिन डिज़ाइन से जो हमारे स्नैक्स देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो इस तरह से हमें कांटे की मदद से यहाँ पर एक निशान दे देना। देखिए कितना प्यारा यहाँ पर डिज़ाइन आया है। और उसके बाद हमें यहाँ पर नाइफ़ लेना है और नाइफ़ से हमें यहाँ पर इसकी कटिंग कर देनी है। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल पतले पतले पीसेस कट करने हैं। अगर आप ज़्यादा मोटे पीसेस कट करेंगे तो क्रिस्पी नहीं बनेंगे, इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो इस तरह से हमें यहाँ पर पतले पतले पीसेस कट कर लेने हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी हमारी ये स्नैक्स बन कर के तैयार होते हैं। जब भी कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो आप इसे फटाफट से बना करके खिला सकते हैं, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। अब हमने यहाँ पर इनकी इस तरह से कटिंग कर ली है। अभी हम यहाँ पर एक बारी और इनको बीच में से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स छोटे छोटे पीसेस हमें यहाँ पर कट कर लेने हैं। तो इस तरह से हमें इनके दो दो पीसेस कट कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे पीसेस को कट कर लिया है। अब हमें इनको फ्राई करना है। तो हमें यहाँ पर लो टू मीडियम गैस की फ्लेम पर इनको फ्राई करना है। ज़्यादा हाई गैस की फ्लेम हमें नहीं रखनी है और दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक हमें इनको फ्राई कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक बर्तन में निकाल करके रख लेंगे। तो कलर आप यहाँ पर देख सकते हैं, गोल्डन ब्राउन होने तक हमें यहाँ पर इनको फ्राई कर लेना है। अब सेकंड बैच को भी हम इसी तरह से बना करके तैयार करेंगे। तो इन स्नैक्स को मैंने यहाँ पर दो बैच में बना करके तैयार किया है। बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाते हैं। तो सारे स्नैक्स को हमने यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लिया है और एक बर्तन में निकाल करके रख लिया है। तो सारे स्नैक्स हमारे बन करके तैयार हो चुके हैं। एक कटोरी सूजी से इतने सारे हमारे स्नैक्स बन करके तैयार हुए हैं और आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी बन करके तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर हम इसको टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी चटनी के साथ इसको खा सकते हैं। इस स्नैक्स को आप मेयोनीज़ के साथ या फिर हरे धनिया की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।